नमस्कार दोस्तों मैं हूँ योगिता स्वागत करती हूँ आपका हमारे चैनल बोल्ट स्काए में दही को सौंदरे बढ़ाने के लिए सबसे अच्छी सामगरियों में से एक मना जाता है और यह भी कहा जाता है कि इसके इस्तिमाल से सौंदरे को निखारा जा सकता है ना जाने कितने ही तरह के घरेलू फेस पैक्स में मुख्य सामगरी के रूप में दही का इस्तिमाल होता है यह सच है कि दही कई तरह से हमारी तवचा के लिए फायदे मन्द है और इसका इस्तिमाल तवचा में गलोला सकता है लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि दही का चेहरे पर जादा इस्तिमाल आपकी तुचा को नुकसान भी पहुँचा सकता है जी हाँ, दही का नियमित चेहरे पर इस्तिमाल कुछ तुचा संबंदी समस्याओं का कारण भी बन सकता है हो सकता है एकने का कारण कई बार oily तवचा में भी लोग जादा दही का इस्तिमाल करते हैं दही का इस्तिमाल वैसे नुकसान दे नहीं है लेकिन जब oily skin वाले इसे रोज अपनी तवचा पर इस्तिमाल करते हैं तब तवचा और जादा oily हो जाती है और oily skin मोहासो का कारण बनती है skin allergy का कारण दही में protein, lacros, calcium और vitamin की अच्छी मातरा होती है लेकिन दही का 7 रात के समय भी नहीं करना चाहिए दही का 7 रात के समय करने से तवचा संबंदिक कई बिमारिया हो सकती है इसके अलावा कई लोग की तवचा बहुत जादा समवेदन शील होती है और उन्हें bacteria से बनने वाली तवचा से allergy हो सकती है तवचा के चिपचिपे पन का कारण दही में oil content भरपूर मातरा में मौजूद होता है और खास तोर पर monsoon में जब तवचा में जादा नमी हो जाती है तब दही और जादा नमी का कारण बनता है जब दही को तवचा में इस्तिमाल किया जाता है तब ये चिपचिपी तवचा का मुख्य कारण बनता है यही नहीं ये पसीने के साथ mix होकर एक अजीब सी गंध पैदा करता है जिससे तवचा चिपचिपी और बदबूदार हो जाती है तो दोस्तों हमारे आज के इस विडियो में इतना ही उमीद करती हूँ आपको हमारा ये विडियो पसंद जरूर आया होगा हमें कमेट में जरूर बताएं कि आपको हमारा ये विडियो कैसे लगा विडियो को like and चनल को subscribe करना ना भूले